पहली बात तो आपको मुबारक कि गुजरात में जो भव्य जीत हुई,
बहुत शुक्रिया आपका।
बत्तीस साल की मोहर लग गई।
देखिए, गुजरात की जनता बहुत प्रबुद्ध जनता है।
सर, एग्जिट पोल तो बता रहे थे कि आप जीतेंगे और इस तरीके से जीतेंगे,
ये चुनाव में लोगों ने चुनाव के पहले एग्जिट पोल वगैरह ने भी कहा।
और आम आदमी पार्टी ने जो है वो छोटे भाई का रोल अदा किया।
देखिए, ये केवल अपनी फेस सेविंग के लिए कोई भी राजनीतिक दल कुछ भी बात कर सकता है।
नमस्कार, मैं हूं मारूफ रज़ा और हर हफ्ते की तरह इस बार भी मेरे साथ एक ख़ास शख्सियत मौजूद है। उनका ताल्लुक BJP से है और एमपी हैं वो राज्यसभा में, बड़े पुराने और दिग्गज नेता हैं। जब बोलते हैं बड़ी साफगोई से, बेबाकी से बात रखते हैं अपनी। जी मैं बात कर रहा हूं डॉ.अशोक बाजपेयी जी की। आपका स्वागत है।
धन्यवाद,
पहली बात तो आपको मुबारक कि गुजरात में जो भव्य जीत हुई उसके लिए बहुत बहुत मुबारकबाद।
बहुत शुक्रिया आपका।
तो सर, इस जीत के लिए क्या कहें कि ऐतिहासिक जीत रही, उसके पीछे किन कारणों को आप श्रेय देते हैं? मोदी जी को, वहाँ के मुख्यमंत्री को, जनता को या पार्टी की पूरी कार्यनीति को?
देखिए, ये जीत जो है मोदी जी का एक कुशल और राष्ट्रव्यापी नेतृत्व तो मुख्य कारक है ही, लेकिन गुजरात के जो समर्पित कार्यकर्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के, जिन्होंने पन्ना प्रमुख के रूप में और बूथ स्तर पर रात दिन लग कर के काम किया है। और तीसरी बात है कि मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में जो गुजरात का माननीय प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी की डबल इंजन की सरकार में जो विकास हुआ है, ये कई सारे फैक्टर हैं जो इस जीत के कारक हैं। और वहाँ जो संगठन का एक प्रदेश अध्यक्ष हैं सीआर पाटिल साहब, उनका भी नेतृत्व और उनका संगठन शक्ति जो है, इन सब ने मिला करके वहाँ इस तरह की ऐतिहासिक जीत दर्ज कराने का काम किया है। तो उसके लिए मैं देश के प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन करता हूँ, वहाँ के पार्टी कार्यकर्ताओं का, गुजरात की महान जनता का और गुजरात के संगठन का। ये सारे कारक मिलकर के इस ऐतिहासिक जीत का कारण बने।
सर, एग्जिट पोल तो बता रहे थे कि आप जीतेंगे और इस तरीके से जीतेंगे, लेकिन अक्सर ये देखा गया है कि जब पुरानी सरकारें हो जाती हैं तो कहीं ना कहीं एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर होता है, बहुत सारे लोग जो उकता चुके होते हैं, जनता भी चाहती है कि बदलाव हो, लेकिन वो सब नहीं। और जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो करीब करीब पचपन किलोमीटर लंबा जो मेगा रोड शो किया, क्या लगता है कि उसका एक करिश्मा भी इस पर इम्पैक्ट डाल पाया?
देखिए, ये चुनाव में लोगों ने चुनाव के पहले एग्जिट पोल वगैरह ने भी कहा था कि वहाँ भाजपा की सरकार बनेगी, लेकिन जो कार्यकर्ता और जो भाजपा का नेतृत्व तो गुजरात के चुनाव में गया था, जुड़ा हुआ था, उन सब लोगों का कहना था कि वहाँ की जनता मन बना चुकी है भारतीय जनता पार्टी के लिए और एक तरफा चुनाव के नतीजे आएंगे। चुनाव के परिणाम आने के बाद वही साबित भी हुआ माननीय मोदी जी का तो एक करिश्माई व्यक्तित्व है ही, वो जहाँ कहीं भी जाते हैं वहाँ पर सारे जनता मोदीमय हो जाती है। और गुजरात जहाँ एक लंबे समय से जहाँ उन्होंने सेवा की है, बूथ लेवल से लेकर के और देश के प्रधानमंत्री तक उन्होंने जोड़ने का काम किया है, और तो निश्चित रूप से गुजरात के लोगों ने पांचवी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाकर लगातार पांच बार सरकार का रहना, उसके बाद फिर रिपीट करना एक बहुत बड़ी बात है। और मैं समझता हूँ इसके लिए वहाँ की जनता को जितनी बधाई दी जाए, वहाँ के कार्यकर्ताओं को कि एक नया कीर्तिमान बनाने का काम किया है। और ये बिना विकास के, बिना जनता के बीच सरकार की उज्जवल छवि के, नेतृत्व के प्रति पूरा भरोसा के बिना इतनी बड़ी जीत नहीं हो सकती थी। इसके लिए सभी लोग इस बधाई के।
बत्तीस साल की मोहर लग गई, यह बहुत बड़ी जीत है। लेकिन जिस तरीके से राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे, अरविंद केजरीवाल की पार्टी वहाँ मौजूद थी, निकाय चुनाव में उन्होंने अच्छा किया था, ओवैसी जी भी ताल ठोक रहे थे, लेकिन ये सबके सब यूँ कहूँ कि ताश के पत्ते की तरह उड़ते हुए नजर आए। आ, क्या लगता है इन तमाम चीज़ों का इम्पैक्ट बिल्कुल भी नज़र नहीं आया?
देखिए, गुजरात की जनता बहुत प्रबुद्ध जनता है। वो जानती है कि ठोस विकास बिना आर्थिक संसाधनों के नहीं हो सकता, और जो पार्टियां मुफ्त में रेवड़ी बांटने का और दिन में सपने दिखाने का काम करती हैं, उनसे प्रदेश का भविष्य और देश का भविष्य नहीं बनने वाला। तात्कालिक रूप से लोगों को गुमराह कर सकते हैं, लेकिन दूरगामी बिना संसाधनों के किसी भी राज्य का, किसी भी देश का विकास नहीं हो सकता। और ऐसी सरकारें जो रेवड़ी का कल्चर को बढ़ावा देती हैं, उनके नेतृत्व में देश एकदम कंगाली के कगार पर पहुंच जाता है प्रदेश। तो वहाँ की जनता समझदार थी, उसने इन लोगों के बहकावे में न आकर डबल इंजन की सरकार पर पूरा भरोसा किया और पिछले 27 वर्षों से जो विकास के कार्य भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में हुए थे, वही उसके लिए एक विश्वसनीयता का एक बड़ा आधार था। नेतृत्व के प्रति अटूट जनता का विश्वास है कि जिसने दोबारा 27 वर्षों के बाद दोबारा भारतीय जनता पार्टी को सरकार में आने का अवसर दिया।
लेकिन जिस तरीके से दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा था मैं बोलूँगा नहीं बल्कि मैं लिख के दे रहा हूँ कि जो है चुनाव के नतीजे हमारे पक्ष में आएंगे और आम आदमी पार्टी जो सरकार बनाने जा रही है, लेकिन वो दिखा नहीं।
देखिए, बड़बोलापन में आप जब तक नतीजे नहीं आए कुछ भी घोषणा कर सकते थे, कुछ भी आप क्लेम कर सकते थे, लेकिन सारे लोगों को सच्चाई मालूम थी कि आम आदमी पार्टी केवल हवा में है, धरातल पर उसका कुछ नहीं है। और वो चुनाव के नतीजों के बाद अपने आप साबित हो गया। लेकिन चुनाव के पहले इस तरह की लुभावनी बातें करके, लोगों में आकर्षक घोषणाएं करके वो जनता को गुमराह करना चाहते थे, लेकिन गुजरात की प्रबुद्ध जनता इन लोगों के बहकावे में नहीं आई और उसका नतीजा ये सामने है।
लेकिन बाजपेयी जी, जिस तरीके से कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि गुजरात में अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी ने जो है वो छोटे भाई का रोल अदा किया और कांग्रेस के रास्ते में रोड़े अटकाए, वरना तस्वीर का रुख कुछ और होता।
देखिए, ये केवल अपनी फेस सेविंग के लिए कोई भी राजनीतिक दल कुछ भी बात कर सकता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी एक लंबे समय से गुजरात में जो सुशासन देने का काम कर रही थी, जो विकास की ऊंचाइयों तक गुजरात को ले जाने का काम कर रही थी। एक समय वो था कि जब गुजरात का महाराष्ट्र का विभाजन हुआ था और गुजरात उस समय गुजरात में आप देखें संसाधनों के नाम पर क्या था, वहाँ पर रेगिस्तान था, रेत था, वहाँ पर तमाम वो पठारें थी जहाँ पर कोई न तो खेती हो पाती थी न कोई उपज थी। केवल परिश्रम से, मेहनत से और वहाँ की दूरदृष्टि सरकार ने आज गुजरात को देश के अग्रणी राज्यों में स्थापित करने का काम किया है। तो वहाँ की जनता अच्छी तरह से जानती थी कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में ही गुजरात का विकास संभव है। इसलिए इन सारी लोगों जो आज चुनाव के बाद कोई अपने पास चेहरा छिपाने का और आधार नहीं है, तो ये पार्टियां इस तरह की बातें कर रही हैं, इसका कोई नहीं, ये तथ्यहीन बातें हैं।
आपने चेहरे की बात की, विपक्षी दल भी चेहरे की बात करते हैं कि बीजेपी के पास नरेंद्र मोदी के अलावा कोई चेहरा नहीं है। वो निकाय का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो, लोकसभा का चुनाव हो, वो सिर्फ और सिर्फ पीएम मोदी के चेहरे पर ही चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं। जैसा कि आप कहते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है, तो क्या किस हद तक ये बात सही है?
देखिए, मोदी जी स्वाभाविक रूप से भारतीय जनता पार्टी के सलाहकार पुरुष है, हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व है, लेकिन ये कहना कि भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी के पास किसी राज्य में नेतृत्व की कमी है, ये कहना बिल्कुल निराधार है। भारतीय जनता पार्टी के पास प्रत्येक राज्य में नेताओं की और विश्वसनीय नेताओं की एक लंबी श्रृंखला है और जिसका जनता में भरोसा है, जनता का विश्वास है। तो इसलिए ये आरोप का कोई मतलब नहीं। पर मोदी जी हमारी पार्टी के शीर्षस्थ नेता हैं, उनके नेतृत्व में जनता का अटूट विश्वास है और 130 करोड़ देश की जनता उन पर भरोसा करती है। ये भारतीय जनता पार्टी का सौभाग्य है कि हमको ऐसा नेता मिला है। लेकिन हमारे पास स्थानीय नेताओं की भी कहीं कमी नहीं, जिला स्तर से लेकर प्रदेश स्तर तक भारतीय जनता पार्टी के पास एक से अच्छे और हर क्षेत्र के प्रमुख नेता मौजूद हैं।
आशंका ये जताई जा रही थी कि अगर यहाँ से, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कर्मभूमि है, गढ़ है, वहाँ पर अगर चूके, और क्योंकि गृह मंत्री अमित शाह भी वहीं से आते हैं, उसी प्रदेश से आते हैं, कि अगर कहीं चूक हो जाती तो कहीं ना कहीं उसका जो एक बड़ा असर, बड़ा इम्पैक्ट आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव पे पड़ता। तो इसी उससे खुद प्रधानमंत्री ने जो संजय की भूमिका निभाई और उस रथ को लेकर के खुद सड़क पर निकल पड़े।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी छोटा चुनाव हो या बड़ा चुनाव हो, पूरी ताकत के साथ लड़ती है। और ये भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति, जब हम कभी चुनाव के मुकाबले में जाते हैं तो हमारा ये प्रयास होता है चुनाव के नतीजे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हों और उसके लिए हमारी निरंतर जनता के बीच में की गई सेवाएं, हमारी सरकार की उपलब्धियां और हमारे नेताओं की विश्वसनीयता, ये सारी चीज़ें हमारा आधार होती हैं। हमारी संगठन क्षमता, हमारे कार्यकर्ताओं की मेहनत, ये हमको विश्वास दिलाता है कि हम चुनाव के नतीजे हमारे पक्ष में। तो ये कोई नई बात नहीं कि हमारा नेतृत्व जब भी कोई चुनाव लड़ता है पूरी ताकत के साथ लड़ते हैं, इसमें हमें कोई छिपाना नहीं है। और हमारा चाहे छोटा नगर पालिका का चुनाव हो चाहे लोकसभा का चुनाव हो, हर चुनाव हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है और भारतीय जनता पार्टी हर चुनाव को जीत के उद्देश्य से लड़ती है।
जी, वाकई इसमें कोई शक नहीं कि बीजेपी जिस तरीके से चुनाव लड़ती है, बाकी तमाम पार्टियां उस चीज़ का, उस बात का अनुसरण नहीं कर पाती हैं, इसलिए उनके पक्ष में नतीजे कुछ और आते हैं और बीजेपी और के सामने जो नतीजे हैं वो कुछ और आते हैं। बात यहीं ख़त्म नहीं होती है, बात और भी बढ़ेगी, आगे भी जाएगी। मैं बात करूंगा हिमाचल की, मैं बात करूंगा दिल्ली के एमसीडी निकाय चुनाव की, लेकिन भी वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप कहीं ना जाएं, लौटूंगा और इन तमाम सवालों से आपको रूबरू कराऊंगा।
At GLA University, we make the way. We inspire. We are a family bound by a common bond. We lead. We innovate. The record breakers. The cheer makers. The dreamers. GLA University. Whether the goal is to get a job or to create a job.
Welcome back, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम रूबरू और मेरे और आपके रूबरू हैं अशोक बाजपेयी जी। बहुत शानदार तरीके से डिफेंड कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, विजय पताका की जो है गाथा गा रहे हैं। अब आता हूं कि हिमाचल में देवभूमि में बीजेपी का जो परचम है वो कैसे झुक गया, कैसे ठंडे प्रदेश में वो जो उत्साह था वो कैसे ठंडा पड़ गया, क्या वजह रही? डबल इंजन की सरकार की आपने बात करी तो वहाँ भी डबल इंजन की सरकार थी, लेकिन वहाँ पर आगे वाला इंजन जो है वो पंचर क्यों हो गया?
देखिए, दो कारण रहे। हमने हिमाचल प्रदेश में भी तैंतालीस प्रतिशत मत हमको मिला है और जीतने वाली पार्टी को तैंतालीस प्रतिशत आठ परसेंट वोट मिला है। कुल सैंतीस हज़ार वोट हमारे और कांग्रेस के वोट में अंतर है।
लेकिन जो जीता वही सिकंदर।
जो जीता वो सिकंदर, वो सही बात है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन उसमें एक कारण जो सबसे बड़ा रहा है, हमारी पार्टी के जिन लोगों के टिकट काटे गए, बदले गए, उन लोगों ने उसमें जो रिबेल हुए हैं उन लोगों ने हमारी पार्टी को काफ़ी क्षति पहुंचाने का काम किया और कई सारी सीटें ऐसी हैं जहां हम बहुत कम मार्जिन से हारे हैं और उसका कारण यह। लेकिन अब ये होता है कि हमारी पार्टी ने लगातार पाँच साल वहाँ सत्ता में रह कर के काम किया, लेकिन जनता ने जो निर्णय दिया, हमको कुछ वोटों से वहाँ पर सत्ता हमसे वंचित रही, लेकिन ऐसा नहीं कि जनता वहाँ की जनता ने हमको नकारा नहीं। तैंतालीस फीसदी वोट हमको मिला है और हमारा कुल प्रतिशत जो कुल वोट है हिमाचल प्रदेश में वो कांग्रेस से मात्र सैंतीस अड़तीस हज़ार वोट केवल कम है जितना कांग्रेस को मिला है। लेकिन सरकार उनकी बनी है और वहाँ हम इस बात को स्वीकार करते हैं। कहीं न कहीं हमारी सेवाओं में कमी रही है, कहीं हम अपने जन नेतृत्व को जो माध्यम से जो जनता के बीच सेवाएं होनी चाहिए तो उसे पूरा करने में कहीं कोताही हुई है। लेकिन हमारे कार्यकर्ताओं ने वहाँ भी प्राणपण से काम किया, परंतु जो हमारी पार्टी के कुछ लोग जिन्होंने पार्टी की मर्यादा को या पार्टी के अनुशासन को भंग करने का काम किया, वो भी एक बड़ा कारक है कि वहाँ पर हम चुनाव में पिछड़े हैं। लेकिन वहाँ कहीं हताशा नहीं, कोई निराशा नहीं, कार्यकर्ता पूरे जोश के साथ चुनाव में लगा था और आगे लोकसभा चुनाव में हम इस हार का भी खमियाजा पूरा करेंगे।
बड़ी ईमानदारी से आप बात कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं। बगावत गुजरात में नहीं होती है, वहाँ पर भी आपने करीब दो दर्जन से ज़्यादा टिकट काटे, बगावत वहाँ नहीं हुई, बल्कि वहाँ पर कमल और बेहतर तरीके से खुला। बगावत ठंडे प्रदेश में हो जाती है, जबकि यहाँ पर आपके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है हिमाचल से ही आते हैं, अनुराग ठाकुर जी वहीं से आते हैं, प्रेम कुमार धूमल जैसे बड़े नेता वहाँ मौजूद रहते हैं। उसके बावजूद मुझे लगता है कि जिस तरीके से वहाँ परंपरा रिवायत रही है कि पाँच साल कांग्रेस पाँच साल बीजेपी, तो वो प्रदेश देवभूमि जो है अपनी उस परंपरा पर कायम रहा।
नहीं, ये कह सकते हैं कि ये पिछले दो तीन दशक से परंपरा चलती रही कि एक बार जो सरकार है दोबारा बदल जाती, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है कि चुनाव के नतीजों से हम बिल्कुल चुनाव की जीत के कगार पर पहुंचे और निश्चित रूप से कहीं न कहीं हमारे अपने लोगों ने वहाँ पार्टी की खेल को बिगाड़ने का काम किया। और उसको जहाँ तक सवाल गुजरात का है, गुजरात में जिन लोगों के टिकट कटे या जो लोग मंत्रिमंडल से पिछली बार हटाए गए, पूरा मंत्रिमंडल बदल दीजिए, उन लोगों ने और ज़्यादा उत्साह से काम किया। गुजरात में एक भी रिबेल नहीं, बल्कि जिन लोगों को मंत्रिपरिषद से हटे थे उन सारे लोगों ने बड़ी मेहनत से काम किया। जिन्हें टिकट कटे थे उन लोगों ने जिसको प्रत्याशी बनाया गया उनके लिए रात दिन काम किया। ये वहाँ भारतीय जनता पार्टी के हमारे कार्यकर्ताओं की और हमारी पार्टी का जो कैडर है उसका पार्टी के प्रति जो नीतियों के प्रति विश्वास है उसका एक उदाहरण है। और उसमें कहीं न कहीं कोई कमी रही कि जो हम हिमाचल में अगर हमारे लोगों ने गड़बड़ न किया होता तो हम वहाँ पर भी हमारी सरकार बने।
बाजपेयी जी, आप तो बहुत पुराने दिग्गज नेता हैं, आपने तमाम विचारधाराएं देखी है, इस पार्टी में भी आप जिस तरीके से हैं वो भी बड़े अहम रोल में हैं। लेकिन एक जब उपचुनाव हुए हिमाचल में, उसने संकेत दे दिया था, वहाँ पर भी क्लीन स्वीप कांग्रेस ने कर ली थी, लेकिन उसके बावजूद भी शायद समझ पाने में बीजेपी ने चूक कर दी कि ये हाल अभी है तो जो मेन चुनाव होंगे उसमें क्या होगा। अगर वहाँ से सबक लिया होता तो शायद हिमाचल में देवभूमि में भी बीजेपी का कमल खिला होता।
नहीं, सही बात है कि वहाँ पर उपचुनाव के भी नतीजे हमारे पक्ष में नहीं थे और उस समय अगर पार्टी संगठन और सारी चीज़ों को उस गंभीरता से लिया गया होता तो शायद परिणाम कुछ अदरवाइज होते, लेकिन उसका मुख्य कारण जैसा मैंने कहा कि वो लोग जो असंतुष्ट थे उन लोगों ने ज़्यादा
बागियों ने खेल बिगाड़ा। लेकिन मुझे एक लगता है कि जैसे राजा वीरभद्र सिंह के स्वर्गवास के बाद क्या एक सिंपैथी वोट भी कांग्रेस को गया?
गया, सिंपैथी वोट भी गया, क्योंकि वो कई बार वहाँ के मुख्यमंत्री रहे थे और वहाँ के बड़े नेता थे, तो निश्चित रूप से उसका भी लाभ उनकी पार्टी को मिला, क्योंकि उन लोगों ने जो चुनाव लड़ा तो उनकी पत्नी को आगे करके लड़ा था। बात की अलग बात है, लेकिन उस समय चुनाव में उन्हीं के नेतृत्व में एक तरह से चुनाव लड़ा गया और उसका लाभ उनको मिला है।
बहुत सही बात है। दिल्ली में आ जाते हैं जहां हम बैठे हैं, दिल्ली की राजधानी में अब ठंडक थी, देवभूमि से ठंडक लेते हुए यहाँ भी आए और लगातार ये माना जा रहा था कि बीजेपी का कमल यहाँ भी खिलेगा। आदेश गुप्ता जी के आदेश के मुताबिक चीज़ें चल रही थी, लेकिन जनता ने उस तरीके का आदेश नहीं दिया।
देखिए, यहाँ पर भी कुछ आप कह सकते हैं कि किसी सीमा तक एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर रहा। पंद्रह साल से लगातार भारतीय जनता पार्टी यहाँ इन चुनाव में काबिज थी और कहीं ना कहीं उसमें उनके कामों में, कहीं हमारे सभासदों के, पार्षदों के कामों से जनता उतनी संतुष्ट नहीं रही होगी, लेकिन फिर भी हमने यहाँ पर 104 सीटें जीती हैं और जहाँ कहीं भी हम हारे भी हैं तो वहाँ सारी सीटों पर हम लगभग बहुत अच्छी स्थिति में थोड़े मार्जिन से हारे हैं। तो इससे स्पष्ट है कि हम भारतीय जनता पार्टी आने वाले चुनाव में दिल्ली में भी कमल खिलेगा और ये चुनाव भले ही एमसीडी के चुनाव में हमको सफलता पूरी नहीं मिली है, लेकिन ये कमी आगे पूरी होगी।
बिल्कुल उम्मीद रखनी चाहिए, उम्मीद पे जहां कायम है। लेकिन इसमें इन चुनाव में देखने में ये मिला बाजपेयी जी के जो सांसद या जो विधायक जनता के संपर्क में नहीं था, उसका मेल मिलाप जनता से नहीं था या जनता उससे नाराज थी, तो उसका खमियाजा निकाय चुनाव में पार्षदों को भुगतना पड़ा। आप तमाम दिल्ली का पूरा मुआयना आप करेंगे तो हर जगह ऐसे नतीजे आए, चाहे वो आम आदमी पार्टी का विधायक, अगर लोग वहाँ से नाराज़ हैं तो उन्होंने उनके सारे पार्षद हरा दिए। बीजेपी का एमपी हो, उससे अगर लोग नाराज़ तो वहाँ के सारे पार्षद हार गए। ये एक साफ चुनावी चुनावी जो समीकरण और एक नया जो रिजल्ट निकल के आया वो चौंकाता है कि दिल्ली की जनता, क्योंकि दिल्ली में पूरा देश रहता है, तो ये कहीं ना कहीं समझ में आता कि वो किसी पार्टी पॉलिटिक्स में नहीं गए, उन्होंने ये देखा कि हमारा नेता हमारा है भी कि नहीं।
देखिए, ये लोकशाही की सबसे बड़ी खूबसूरती है। यहाँ लोग जब लोग जब संतुष्ट होगा तभी तंत्र को स्थापित करेगा, और जो लोग जनता के बीच चुनाव जीतने के बाद गायब हो जाते हैं, जनता की अपेक्षाओं पे खरे नहीं उतरते, वो चाहे जितना बड़ा एमपी हो, चाहे एमएलए हो, चाहे पार्षद हो, जनता समय आने पर उसका हिसाब चुकता कर देती है। इसलिए लोकतंत्र में ये जरूरी है कि जो भी जनप्रतिनिधि चुना जाता है लगातार जनता के बीच रहे, जनता के सुख दुख से जुड़ा रहे, जनता के विश्वास में कमी ना आने दे, तभी वो दोबारा रिपीट होता है। और जहाँ कहीं जिन पार्टियों में इस तरह की चूक होती वहाँ नतीजे पार्टी को भी भुगतने पड़ते हैं, प्रत्याशी को तो भुगतना ही पड़ता है।
आप उत्तर प्रदेश से आते हैं, ऐसी मान्यता है, कहा जाता है कि उस प्रदेश से जो निकलता है वो सीधा गोल घर में जाता है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी को चुना, संसदीय क्षेत्र है उनका, आप भी वहीं से आते हैं। क्या लगता है आने वाले लोकसभा चुनाव जो 2024 में होने वाले हैं, किस तरीके की तस्वीर आपके सामने? हालांकि कयास आराइयाँ हैं, लेकिन क्योंकि कहते हैं ना कि बिरयानी बनाने वाला ऊपर के दो चावल देख के बता देता है कि बिरयानी बन गई कि नहीं बन गई, तो इतना अनुभव आपके पास है, कैसी तस्वीर देखते हैं आप?
देखिए, मैंने जैसा पहले कहा कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी पूरी मजबूती के साथ, क्योंकि संगठन भी वहाँ बड़ा मजबूत है और सरकार भी, दो डबल इंजन की सरकार भी वहाँ लोक कल्याण के निरंतर काम कर रही है और उससे जितने भी चुनाव हुए हैं उनके नतीजे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में रहे हैं। मोदी जी का जैसा राष्ट्रीय नेतृत्व, उनके नेतृत्व में लोकसभा का चुनाव लड़ा जाएगा। तो मैं, मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश के बारे में तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि 2019 के चुनाव के मुकाबले भारतीय जनता पार्टी और अच्छी स्थिति में रहेगी। और मुझे तो लगता है कि उत्तर प्रदेश में अब की भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव में एक नया कीर्तिमान बनाने का काम करेगी, बड़े अंतर के साथ।
उत्तर प्रदेश में अभी दो उपचुनाव के नतीजे भी आए, तीन के आए, एक आपके फेवर में गया जिसकी बहुत अटकलें थी कि नहीं आ पाएगा, मुस्लिम इलाका है, आज़म खान का इलाका है, लेकिन वो आप जीत गए। मैनपुरी में ऐतिहासिक जीत सपा ने दर्ज की, खतौली भी वो जीत गए, वहाँ क्या लगता है?
देखिए, मैनपुरी का चुनाव को आप दूसरे दृष्टि से देखें। मुलायम सिंह जी का एक पिछले पचास वर्ष से मैनपुरी से लगाव, विद्यार्थी जीवन से अध्यापक से लेकर विधानसभा में वो सड़सठ में पहली बार जीत के आए और सड़सठ से लेकर अभी तक लगातार जनता के बीच काम करते रहना। और मैं समझता हूँ मैनपुरी संसदीय क्षेत्र के शायद ही कोई परिवार हो जिसका कोई ना कोई काम या कोई ना कोई लाभ मुलायम सिंह के द्वारा न पहुंचा हो। न जाने कितने लड़कों को नौकरी देना, कितने परिवारों को रोजगार देना, कितने लोगों को और दूसरे तरह की मदद करना, तो पूरा संसदीय क्षेत्र उस प्रभाव से प्रभावित था और उनके मरने के तत्काल बाद ये चुनाव हुआ। तो एक ऐसे बड़े व्यक्तित्व के मरने के बाद ये जनता की एक सहानुभूति या उनके प्रति श्रद्धांजलि थी। और यही कहकर समाजवादी पार्टी ने वोट मांगा कि मुलायम सिंह यादव के लिए श्रद्धांजलि देनी, आपको एक वोट नहीं, ये श्रद्धांजलि नेताजी को देनी है। तो वो श्रद्धांजलि के रूप में वोट मिला, इसको सामान्य चुनाव से इसकी तुलना नहीं की जा सकती।
लेकिन वहाँ दो सियासी पार्टियों ने भी श्रद्धांजलि दी, अपने कैंडिडेट नहीं खड़े, ना कांग्रेस ने खड़ा किया ना बसपा ने खड़ा किया, बीजेपी भी श्रद्धांजलि दे सकती थी।
नहीं, क्यों बीजेपी क्यों दे सकती थी? बीजेपी तो देखिए, जब उनको उनकी मृत्यु हुई तो सबसे पहले हमारे देश के प्रधानमंत्री ने उनके प्रति श्रद्धांजलि दी, सारे देश के भाजपा के बड़े नेताओं ने उनको श्रद्धांजलि देने का काम किया, उनके प्रति हमेशा से पार्टी का सम्मान रहा। उत्तर प्रदेश पार्टी ने, सरकार ने उनके लिए राजकीय अवकाश घोषित किया, रात तीन दिन तक हमारे झंडे झुके रहे, तो ये सारा काम हमने किया। लेकिन उन पार्टियां, क्योंकि वो सब मिलकर के भी भारतीय जनता पार्टी के जैसी आगे की उनकी सोच है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अगला चुनाव 50 प्लस करके इक्यावन प्रतिशत का लक्ष्य लेकर के भारतीय जनता पार्टी लड़ेगी और ये मान के लड़ेगी, ये सारे एक मंच पर होंगे, तब भी भारतीय जनता पार्टी को अपने पुराने कीर्तिमान को और आगे बढ़ाना एक काम करना है।
तो आपने पुरानी बातें करी, मुझे भी एक पुरानी बात याद आ गई, आपके पुराने संबंध और ख़ास करके नेताजी मुलायम सिंह यादव के साथ जो आपके संबंध थे वो किसी से छुपे नहीं हैं। तो ऐसी क्या वजह रही कि आप आ, सपा छोड़ करके भाजपा में आ गए और यहाँ पर आ गए, तो अब जो विचारधारा का द्वंद्व है उसमें आप किस तरीके से अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करते हैं?
देखिए, हमारा मुलायम सिंह जी से लगभग 45 वर्ष का साथ था और लंबे राजनीतिक सफ़र में हम साथ रहे। वो एक अद्भुत नेता थे, जमीन के नेता थे, अपने कार्यकर्ताओं का पूरा। मेरे मन में उनके प्रति सदैव आदर है और आज भी आदर है, और वो हम लोग वैचारिक रूप से उनसे जुड़े थे, व्यक्तिगत भी जुड़े थे, लेकिन कुछ कारण ऐसे रहे होंगे, नेतृत्व तो जब नेताजी को पार्टी ने विस्थापित किया और उनके सम्मान और उनकी गरिमा की ही परवाह नहीं की, तो उन परिस्थितियों में हम लोग जो नेताजी के बड़े विश्वास पात्र माने जाते थे, नज़दीकी माने, तो उनके साथ भी वही उपेक्षा का व्यवहार हुआ। तो राजनीति में कहीं न कहीं सम्मान को बेच के काम नहीं किया जा सकता, वही एक मुख्य कारण रहा और कोई ऐसी बात नहीं थी। लंबा समय साथ बीता था, लेकिन आप जानते ही हैं सारी चीज़ें उसमें कहने की
जी बिल्कुल बिल्कुल। अशोक वाजपेयी जी, क्योंकि आप बड़े पुराने नेता हैं और खूब भली भांति राजनीति को समझते हैं और राज राजनेता का एक अपना लक्ष्य भी होता है, आपका अपना अगला लक्ष्य क्या, अगला कदम क्या, कुछ ऐसे सपने जो भी अधूरे रह गए हों पूरे करने हों, कोई लक्ष्य?
देखिए, अब मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ और अब मेरे सारे लक्ष्य भारतीय जनता पार्टी के निर्देश से जुड़े हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी ने मुझको यह सम्मान दिया, मुझे राज्यसभा लेकर के आई है और मैं समझता हूँ लोकतंत्र के सबसे बड़े सर्वोच्च सदन में हमको भी स्थापित किया है। तो अब जो भी मेरे पास समय है वो भारतीय जनता पार्टी जिस रूप में उपयोग करना चाहेगी, भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने के लिए, भारतीय जनता पार्टी को और आगे बढ़ाने के लिए मेरा समय समर्पित रहेगा।
बहुत शुक्रिया अशोक वाजपेयी जी। वाकई जिस तरीके से मैंने आपको कहा था दर्शकों के, डॉक्टर अशोक वाजपेयी जी बड़ी ईमानदारी से, बड़ी साफ गोई से बात करते हैं और आपने देखा कि उसी नज़रिए से, उसी लहजे से उन्होंने अपनी बातों को रखा। लेकिन साथ वो कहते हैं 2024 में कमल तो खिलेगा ही। बहरहाल ये भी कयास आ रही है, जब तक बोतल का जिन बाहर नहीं निकलेगा, यानी ईवीएम का जिन बाहर नहीं निकलेगा, तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता कि वो जिन किसके लिए खुशखबरी लाएगा और किसके लिए गुड बाय का संदेशा लाएगा। फिलहाल इतना ही। अगले हफ्ते एक नए मेहमान के साथ कुछ नई बातों के साथ मैं फिर आपके रूबरू होऊंगा। तब तक आप रखिए अपना ख्याल और मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। देखते रहिए news world india. आदाब। पहली बात तो आपको मुबारक कि गुजरात में जो भव्य जीत हुई,
बहुत शुक्रिया आपका।
बत्तीस साल की मोहर लग गई।
देखिए, गुजरात की जनता बहुत प्रबुद्ध जनता है।
सर, एग्जिट पोल तो बता रहे थे कि आप जीतेंगे और इस तरीके से जीतेंगे,
ये चुनाव में लोगों ने चुनाव के पहले एग्जिट पोल वगैरह ने भी कहा।
और आम आदमी पार्टी ने जो है वो छोटे भाई का रोल अदा किया।
देखिए, ये केवल अपनी फेस सेविंग के लिए कोई भी राजनीतिक दल कुछ भी बात कर सकता है।